Welcome to my channel love you Zindagi. Hi, welcome to my channel love you Zindagi. आज मैं आपके सामने मेथी के पराठे की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। ये मेथी के पराठे बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं, सॉफ्ट होते हैं और हेल्दी भी होता है। तो चलिए देख लेते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। मैंने अदरक लहसुन को कद्दूकस कर लिया है और दो मिर्ची छोटे छोटे चॉप कर लिए हैं। मेथी को एकदम रफली चॉप किया है, इसे एकदम बारीक फाइनली चॉप ना करें, क्योंकि अगर आप जब इसके पराठे बनाएंगे तो इसका जो कड़वाहट है वो पराठों में आ जाएगा। सबसे पहले मैं दो कप आटा ले रही हूँ। और हमारा जो रफली चॉप किया हुआ मेथी है वो लगभग एक कप है। जिस भी कटोरी या कप से आप मेज़र कर रहे हैं वो सेम चीज़ का इस्तेमाल करें आटा और मेथी को लेने के लिए। इसमें बारीक कटा हुआ मिर्ची डाल रही हूँ। अदरक लहसुन जो कद्दूकस किया हुआ था उसे भी मैं इसे डाल दे रही हूँ। अब मैं इसमें नमक डाल रही हूँ, लगभग आधा चम्मच नमक आप स्वाद अनुसार लें। एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल रही हूँ। और जीरे और काली मिर्च का मैंने एक पाउडर बना के रखा है जिसे मैं डेढ़ चम्मच दे रही हूँ। अब मैं इसमें दो बड़ा चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल रही हूँ। अब इसमें एक छोटा चम्मच कलौंजी डाल रही हूँ। अब मैं इनको पहले सूखे ही अच्छे से मिला ले रही हूँ ताकि जो मसाले हैं आटे में अच्छे से घुल जाए। अब मैं थोड़ा-थोड़ा पानी करते हुए आटा को गूंद ले रही हूँ। थोड़ा-थोड़ा पानी देते हुए मैं आटे को अच्छे से गूंद ले रही हूँ। आटे को आपको बिल्कुल ही इस तरह से सॉफ्ट मुलायम गूंदना होगा। अब मैं डो को 10 मिनट के लिए ढक के छोड़ दूंगी ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। 10 मिनट के बाद मैंने डो से लोइयां काट के रख लिया है। तवे को गर्म होने के लिए दे देती हूँ। लोइयों को अच्छे से आटे में डिप करते हुए इसको मैं अब गोल आकार देते हुए बेल ले रही हूँ। इसे मैं बिल्कुल ही पतला बेलूँगी ताकि जो पराठे होंगे वो हमारे बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे और इजीली टूट जाएंगे।
देखिए, इसे मैंने बिल्कुल पतला बेल लिया है। तवा गरम हो चुका है और मैं इसमें सेकने के लिए दे दे रही हूँ। देखिए, एक तरफ सेक चुका है ये, मैं इसे पलट दी हूँ। दोनों तरफ अच्छे से सेक लेंगे हम। देखिए, ये थोड़े-थोड़े उभरने लगे हैं, इसका मतलब ये दोनों तरफ भी अच्छे से पक चुका है, क्योंकि इसमें ये फूलने लगा है। ये जब फूलने लगे तब आप इसमें घी लगा के इसको सेक दें। ये ऐसे दबाते हुए कोनों को, चारों तरफ के कोनों को दबाते हुए आप इसे सेक दें। फिर दूसरी तरफ भी मैं इसे घी लगा दे रही हूँ और दोनों तरफ अच्छे से सेक ले रही हूँ। ये बिल्कुल गोल्डन ब्राउन दिख रहे हैं। हमारे पराठे गर्मा-गर्म परोसने के लिए तैयार है। हमारा सॉफ्ट टेस्टी मेथी का Paratha बनके तैयार है। इसे मैं मीठे दही के साथ सर्व कर रही हूँ। आपके पास अगर धनिया पत्ता या पुदीने की चटनी है तो उसके साथ भी सर्व करें। उसके साथ भी इसे खाने में बड़ा ही स्वादिष्ट लगता है। मेथी का साग बहुत ही गुणकारी होता है। इसे आप भाजी के तौर पे अगर नहीं खाना पसंद करते हैं क्योंकि ये थोड़ा सा कड़वा लगता है, तो आप इस तरह से पराठे में डालकर बना सकते हैं, क्योंकि ये पराठे में जब ये मेथी के साग आप बनाकर खाएंगे तो ये बिल्कुल ही कड़वा नहीं लगेगा और इसके जो गुण है आपके पेट में चला जाएगा। तो ऐसे आप टेस्टी वे से मेथी का पराठे को खा सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching my channel.